दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अब सभी की फेवरेट और एक एवर ग्रीन डोग बीड के बारे में जो है लेब्राडोर तो फेंट्स ये लेब्राडोर पपी एक फीमेल है और ब्लेक कलर में है जो कि मौश्री लोगों की इस कलर को लेके काफी डिमांड रहती है और फेंट्स ओनर के पास सिर्फ ये सिंगली पपी अवैलिबल है इसलिए उन्होंने दूसरे ब्रीडेस की तरह इसका प्राइस दस बाराग 14,000 तक नहीं रखा प्राइस बहुत ही अफोर्डेबल है तो फेंट्स ये फीमेल पपी शोट टेल में है और क्वालिटी भी काफी अच्छी है तो मुझे नहीं लगता कि क्वालिटी को लेकर आप लोगों इसमें कोई भी दिक्कत आएगी तो बजट कम है और उसी बजट में आप लोग वेट कर रहे थे किसी अच्छी क्वालिटी के लेफरेट और पपी को पर्चेस करने के लिए तो भाई वेट किस चीज़ का फटा फट ओनर को कोंटेक्ट कर लो क्यूंकि ऐसे पपी जादा देर तक नहीं रुकते बट डॉंट वरी गाईस अगर पाई चान्स आप लोगों से ये वीडियो मिस भी होगी है क्या फिर आपकी लोकेशन से दूर है तो आप लोग चैनल पर एक्टिव रहें क्यूंकि आप लोग तो जानते ही हैं कि मैं हमेशा ट्राई करता हूँ कि आप लोगों के लिए कम से कम बजट में अच्छी से अच्छी क्वाइटे के पपीज लेके आऊँ और गाईस अगर आप लोगों को मेरी वीडियो की नोटिकेशन नहीं मिलती क्या फिर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बैल का एकन को प्रेस करके उसे ओल पर करें ताकि आप लोगों को मेरी वीडियो की सभी नोटिकेशन मिलती रहें तो गाइस आप में इसे जो लोग भी अपने फर्स्ट डोग को पर्चेस करने जा रहे हैं तो लेबराडोर से बैटर आप लोगों को शायद ही कोई दूसरा उप्षिन मिले क्योंकि लेबराडोर में बहुत सारी एबिलिटीज है जोकि शायद आप लोगों को दूसरी फैमिली डोग स्पीड में इतनी सारी चीजे ना देखने को मिले तो फ्रेंड्स अगर इसकी एज के बारे इम बात करें तो ये लेबराडोर पपी 24 डेस की हो चुकी है और इसकी जो लोकेशन है वो है सोनी पत हर्याना से और डिलिवरी आप लोगों को ज़्यादा दूर तो नहीं मिल पाएगी और सिर्फ आप लोगो सोनी पत में डिलिवरी अवैलिबल करा सकते हैं क्या फिर आप लोग टाइट उनके पास वीजिट करके भी इसे परचेस कर सकते हैं क्योंकि किसी वीडियो को फोटो वीडियो में देखना और डारेक्ट देखने में बहुत फर्क होता है तो दोस्तो इस पपी के बारे में और बात है करने से पहले यह है हमारी पिछली वीडियो के टोप 3 कमेंट्स जिसमें से फर्ष्ट है संतोष गुपता, सेकिंड है दिव्यांग वागिया और थर्ड है जैश मेमने तो दोस्तो पपी के quality तो आप लोग देखी चुके हैं यह जो अप लोग अभी देख रहे हैं यह इस पपी के mother and father है दोनों बहुत ही अच्छी quality में हैं आप लोग उन्हें कभी भी call या messages कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं इस पपी के price के बारे में जैसा कि मैं आप लोग को बताई रहा था कि ये female आप लोग को काफ़ी affordable price में मिल जाएगी तो ओनरे जो इसके price के demand की है वो किया 8,000 रुपीस यानी 8,000 रुपे और ये price भी negotiable है इट मिन परसेल्स करते टाइम आप लोग को इसमें थोड़ा बहुट discount और भी मिल जाएगा बाकि इसकी age और location में आप लोग को अल्रेड़ी बताई चुका हूँ और गाइस अगर आप लोग के पास भी कोई डोग है आप लोग उसे sale या उसे free में adopt कराना चाते हैं तो अपने dogs की photo videos और उनकी बाकिक information मुझे whatsapp पर send कर सकते हैं मेरा number भी आप लोग को description में मिल जाएगा तो दोस्तो आशे करता हूँ आज की वीडियो अप लोग को पसंद आई होगी तो जल्दी मिलते हैं हमारी एक और new and interesting वीडियो में तब तक के लिए बाबाई